दोस्तों, अगर आपको झट से बहुत कुछ सीखना है तो TRS clips हिंदी के चैनल पे आपका स्वागत है। ये शब्द काफ़ी सारे लोगों ने सुना है, DRDO. मैंने कॉन्शियसली ये डिसीजन लिया कि ये वाला Podcast हमें हिंदी में करना चाहिए। I feel कि हिंदी ऑडियंस बहुत रैपिडली बहुत कुछ सीख रही है। इस ऑडियंस में से कुछ ऐसे लोग हैं जो आगे जाकर डेफिनेटली DRDO को ज्वाइन करने वाले हैं, पर आज वो सीखेंगे कि DRDO है क्या।
बिल्कुल।
तो आप बताइए, और आप DRDO से एसोसिएटेड कैसे हैं?
तो DRDO का मतलब है defence research and development organisation. ये एक मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की प्रीमियर research एजेंसी है, जिसमें कि हम जितने भी army, नेवी, एयरफोर्स और इवन पैरामिलिट्री सर्विसेज के लिए हम लोग research करते हैं।
जो वेपनरी वहाँ यूज़ होती है, उनकी इक्विपमेंट यूज़ होती है, उस इक्विपमेंट और वेपनरी की research और डेवलपमेंट DRDO में होती है।
इक्विपमेंट की भी होती है और उनके पीछे जो भी हमारी टेक्नोलॉजीज़ हैं, बेसिकली हम technology डेवलप करते हैं।
ओके, एक बहुत बड़ी गवर्नमेंट ओन्ड इंजीनियरिंग कंपनी है इन सम वेज।
इंजीनियरिंग तो नहीं हम कह सकते, research कंपनी है बेसिकली, research एंड डेवलपमेंट। क्योंकि अभी क्या है कि सब टाइप्स है, हमारा हमारा एकेडमिया से के साथ टाइप है, हमारी इंडस्ट्री के साथ टाइप है, हमारी प्राइवेट के साथ टाइप है। तो जो भी हम research करते हैं बेसिकली, तो हम उनके साथ मिल के भी करते हैं और फिर technology ट्रांसफ़र भी करते हैं इंडस्ट्री को।
Okay, मतलब काफ़ी सारे प्राइवेट कंपनीज भी है आज के ज़माने में। ये पहले ज़माने की असलियत नहीं थी। पहले सिर्फ गवर्नमेंट मैन्युफैक्चर करती थी इक्विपमेंट वेपनरी को।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ।
आज के ज़माने में प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस आ चुकी है।
बिल्कुल।
तो आप अपने research पेपर्स और research रिजल्ट्स उन ऑर्गेनाइजेशंस के साथ भी शेयर करते हैं। हमें
हम शेयर करते हैं, एक लेवल तक शेयर करते हैं, हम technology शेयर करते हैं, क्योंकि देखिए जब वो चीज़ research हो रही है उस समय तक उसका एक वो रहता है कि ये बहुत सीक्रेट है और चीज़ें हैं, क्योंकि अल्टीमेटली technology आ जाएगी। अगर हमारे पास एक मिसाइल बन गई तो वो लोगों के सामने आएगी, तब उसको हम छुपाना नहीं है हमें। लेकिन उससे पहले जो हम research कर रहे हैं, जो सीक्रेट प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, वो चीज़ें हम सीक्रेसी शेयर नहीं करते।
ओके,
तो हम बहुत सर्जिकल वे में जो है technology और research जो भी चीज़ें हैं हम शेयर करते हैं।
बहुत कम लोगों ने DRDO के बारे में सुना क्यों है? क्योंकि consciously it's kept slightly secret, कम बातें होती हैं।
It is for the same purpose which I told you that we don't want to share much, like we are not very open to people, क्योंकि टेक्नोलॉजीज ऐसी हैं जो कि नेशनल इंटरेस्ट में डेवलप की जा रही हैं। और जैसा कि आपको पता है कि आजकल जो भी सिनेरियोज़ हैं, वॉर सिनेरियोज़ या वर्ल्ड में जो भी चीज़ें चल रही हैं, जियो पॉलिटिक्स वगैरह, उसके हिसाब से हम लोग technology को चाहते हैं डेवलप हो जाए, मैच्योर हो जाए और then we share with people. तो इसलिए लोगों को बहुत ज़्यादा लोगों ने नहीं सुना है, लेकिन DRDO अब तो मुझे लगता है काफ़ी लोगों ने सुना है। DRDO इतनी मिसाइल्स बना रहे हैं, इतनी चीज़ें बना रहे हैं कि आए दिन न्यूज़ में रहता ही है DRDO.
ओके, I don't know if I am crossing a line here, पर मिसाइल्स के अलावा किस तरह की टेक्नोलॉजीज डेवलप होती हैं जनरली स्पीकिंग?
देखिए, मिसाइल्स तो एक आई जी एम डी पी प्रोग्राम था जो डॉक्टर अब्दुल कलाम ने शुरू किया था, तो उसमें तो हम लोग डेवलप कर ही रहे हैं। So we started with Agni one and now we are moving to Agni six, जो कि हमारे इंटरकॉन्टिनेंटल हमारे बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं। बट अभी उसके अलावा almost every field we are working, जितनी भी चीज़ें हैं हमारे DRDO उसमें काम कर रहा है।
ओके, जैसे कि मतलब आई एम अज्यूमिंग आप इसरो के साथ थोड़ा बहुत काम करते हैं।
हाँ, इसरो की टेक्नोलॉजीज़ हमारे साथ हैं जो because doctor Kalam was from ISRO only, तो जो स्पेस टेक्नोलॉजीज़ हैं वो वहाँ से आई, इंटीग्रेट हुई। फिर हम लोग अपनी भी बना रहे हैं, जो इसरो सैटेलाइट्स भेजता है स्पेस में वो हम यूज़ करते हैं, उसका data यूज़ करता है DRDO. तो बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ हैं। और अभी रिसेंटली जैसे आपने सुना होगा, एक्चुअली हमारे technology कुछ हमारे एट टू टेन हमारे technology डायरेक्टरेट्स हैं, जिसके अंदर नेवल सिस्टम्स आते हैं, एयर आता है, मतलब बहुत सारी इसमें हमारे वो हैं technology के एरियाज हैं जो कवर करते हैं हम लोग।
ओके, uh, क्या DRDO दूसरे देशों के research और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ काम करती है?
कोलैबोरेशंस हैं दूसरी कंट्रीज़ के साथ भी, लेकिन हमारे सब इंडिजिनस है। स्पेशली मेक इन इंडिया के बाद जो है मोदी जी के, हम लोग सारी चीज़ें इंडिजिनस बना रहे हैं, सेल्फ रिलायंस की तरफ जा रहे हैं।
जी,
सबसे इंपॉर्टेंट है कि सेल्फ रिलायंस, ताकि डिनाइल ऑफ technology अगर होती है या या अगर कहीं से भी कोई डिनाइल ऑफ इक्विपमेंट है, जैसे कि पहले होते थे इंपोर्ट होते थे, अब हमें कोई ज़रूरत नहीं है। माइक्रो चिप्स से लेके और सिस्टम्स तक हम लोग खुद बना रहे हैं अपने।
ओके। आ, एक ब्रेक लेना चाहूँगा इस कॉन्वर्सेशन से और ये कहना चाहूँगा कि मुझे बहुत कूल लग रहा है आपसे बात करके। <laughs> आ, ऐसा लग रहा है कि आप जी आई जो जानते हो?
मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है।
जी, एनीवे, ऐसा लग रहा है कि मैं कोई जी आई जो से बात कर रहा हूँ।
हाँ जी, जो जानता हूँ। हाँ
Anyway, coming back to the conversation, okay, आप बार बार technology वर्ड यूज कर रहे हो, यानी कि engineering basically some format.
हाँ, इंजीनियरिंग या engineering is always there in technology.
Okay, alright. I am assuming कि एक ग्रुप ऑफ scientist है जो रेगुलरली एक प्रॉब्लम पर काम कर रहे हैं based on the data you are getting from other agencies और फ्यूचर के लिए टेक्नोलॉजीज बना रही है।
बिल्कुल
I am also assuming two things. Firstly, geopolitics के बारे में मैंने दो चीज़ें सीखी है। पहली चीज़ ये है कि जियोपॉलिटिक्स एक लीनियर गेम नहीं है। uh, कभी कभी बहुत कुछ हो जाता है जियोपॉलिटिक्स की दुनिया में, कभी भी कुछ नहीं होता है, सालों के लिए कुछ नहीं होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
पिछले चार सालों में बहुत कुछ हुआ है।
हम्म
तो ऐसे सिनारियो में from a from an international perspective शायद DRDO का काम बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है।
हम्म हाँ, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
Am I correct in saying that?
और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि स्पेशली मेक इन इंडिया के बाद जब हम सेल्फ रिलायंस और ये सब चीज़ों के कारण DRDO का काम बहुत बढ़ गया है और हम सारा कुछ अपना बना रहे हैं, सब कुछ हमारा इंडिजिनस है।
हाँ जी, ओके ओके
We are not depending on any other country, rather we are exporting to other countries our defence products.
जी। ये भी मैं हाईलाइट करना चाहूँगा कि जियोपॉलिटिकली स्पीकिंग अगर आपको अपने देश को पावर दिलवाना है तो पहले आपको पैसे कमाने होंगे देश के लिए।
और बेसिकली आपको एक्सपोर्ट करना होगा, आपको एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करना होगा देश में। इस तरह से आपका देश ज़्यादा अमीर बनता है and you become more geopolitically powerful.
बिल्कुल।
Okay, ठीक है, तो ये बेसिक्स हमारे हो गए। आ, अब मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपने क्या पढ़ाई की है, लाइक आप आपने DRDO ज्वाइन कैसे किया?
देखो, आई एम फ्रॉम देहरादून, तो उस समय तो वहाँ पर इंजीनियरिंग वगैरह में बहुत कम लोग जाते थे और जाते भी थे तो कम कॉलेजेस थे, बहुत आई आई टीज़ होती थी और मे बी थोड़े से ये सब प्राइवेट कॉलेजेस ये सब कुछ नहीं थे।
जी।
तो उस समय पोस्ट ग्रेजुएशन की थी मैंने फिजिक्स में। So I did my post graduation physics electronic specialization. So it was my dream कि I have to do some research. तो जब मैं छोटा था तो मैं कुछ माइक्रोफोन या मेरे जो डैड का जो ईयरफोन होता था उसको मैं तोड़ के खोल देता था, उसमें से डायफ्राम निकाल के मैग्नेट निकाल के उसको मैं देखता रहता था। तो शुरू से ही एक इंस्टिंक्ट था research और इन चीज़ों के लिए।
ओके, आप असल में एक इंजीनियर हो <laughs> ना कि
हम्म, इंजीनियर कह लो या डिस्ट्रक्टिव इंजीनियर <laughs> थोड़ा ही है रैंचो की तरह, सॉर्ट ऑफ रैंचो, पहले ऐसे होते थे सब।
ओके रैन रैंचो की तरह आपने थ्री इडियट्स देखा? ओके ओके ऑलराइट। पर DRDO ज्वाइन कैसे किया आपने? Do you get picked up या
So I picked up DRDO क्योंकि actually my mom was very emotional person, तो she didn't want me to go out कि आप बाहर जाऊँ कहीं बाहर जॉब करूँ।
okay
तो उसने कहा यार यहाँ पे दो लैब्स हैं, they around actually DRDO started in 1958 with 10 labs, तो अभी they are more than 50 labs. तो Dehradun has 2 labs, one is based on instrumentation और दूसरा है इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर।
okay
तो I join the electronics lab, so there was a vacancy, I joined as an assistant.
okay
So at that time they called it junior scientific assistant, and then departmental exams देके then I become an officer, scientist B. तो scientist B से स्टार्ट करते करते then the journey was up to scientist G. So we have another option, उसके बाद होता है scientist एच भी होते हैं और उसके बाद then we have directors and other things. तो I moved up to G and then I retired.
okay, मतलब आपके साइंटिफिक स्किल्स एडवांस होते हैं इस जर्नी में and you get
Scientific skills और रिस्पॉन्सिबिलिटीज एडवांस होती हैं, kind of projects you are handling, you get more man power, more people, more technologies to develop, area बढ़ते हैं।
साइंटिफिक स्किल्स होते क्या हैं?
साइंटिफिक स्किल देखिए क्या होता है कि एक्चुअली हमें इनोवेशन करना है, we want to develop new technologies.
हाँ जी,
तो साइंटिफिक स्किल्स उसमें ये है कि जो भी आपका सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड आप क्या technology डेवलप कर रहे हैं, क्या वर्ल्ड में एग्जिस्ट कर रही है, तो उससे बेटर हम क्या बना सकते हैं, वहाँ हम साइंटिफिक स्किल्स यूज़ करते हैं, तब हम science की बात करते हैं।
ओके। एक बहुत रॉ सवाल है, इसराइल इतना ज़्यादा एडवांस्ड कैसे है?
हम्म। अब तो इंडिया भी है
इसराइल जितना?
almost you can say, at least we are aiming कि हम उससे आगे जाएं।
okay ओके, क्या ये पीएम मोदी की वजह से हुआ है?
मोदी जी का बहुत बड़ा रोल है इसमें, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि मोदी जी चाहते हैं कि हम सारी चीज़ें हम लोग अपनी कंट्री में करें।
जी,
इवन आवर डिफेंस मिनिस्टर भी हैं, वो भी चाहते हैं कि सब कुछ हम कंट्री के अंदर ही डेवलप हो, हमें किसी की तरफ मुंह ताकना ना पड़े किसी भी टाइप की technology के लिए।
चाणक्य नीति।
चाणक्य नीति आप कह लीजिए या <laughs> फार साइटेडनेस कह लीजिए, दूरदृष्टा।
ओके अब अभी हम वो एजुकेशन टॉपिक के बारे में बात करें जो आपने अब कहा कि अगर लोगों को DRDO ज्वाइन करना है तो पहला स्टेप क्या होता है?
हम्म, हम्म।
इंजीनियरिंग करनी पड़ती है।
देखिए, दो लेवल पे ज्वाइन कर सकते हैं आप, या तो आप ग्रेजुएशन आपने science में किया है, या फिर अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं या इंजीनियर हैं, तब आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो डायरेक्ट एंट्रीज हैं जो scientist बी लेवल पे होती हैं, which is a gazetted post.
Okay
तो उसमें रेगुलरली हमारे इनटेक होते हैं, जो रिक्रूटमेंट एंड असेसमेंट सेंटर है वो एग्जाम्स करवाते हैं scientist बी के, तो उसमें directly people can join a scientist B
okay
and then they can move up to, there is no limit.
okay I am assuming कि मिलिट्री के जो हेड्स हैं वो रेगुलरली DRDO से बात करते हैं और कहते हैं कि अभी इसकी ज़रूरत है, अभी उसकी ज़रूरत है।
बिल्कुल, यस, बिल्कुल।
आई हैव ऑल्सो अंडरस्टूड कि इन वॉर दो सबसे बड़े फैक्टर होते हैं। एक फैक्टर होता है इक्विपमेंट, मतलब योर technology, और दूसरा फैक्टर होता है लॉजिस्टिक्स। तो आप लॉजिस्टिकली भी मिलिट्री को हेल्प करते हो?
एक पिन से लेके और एक मिसाइल तक बनाता है, सब कुछ, सब टेक्नोलॉजीज़ में हेल्प करता है। लॉजिस्टिक्स में हम लोग हेल्प करते हैं। हम कोई भी जैसे कहीं पर अभी हमारी एक पेंगोंग में एक हमारी हाईएस्ट ऑल्टीट्यूड पे एक नेचुरल कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी है, जहाँ पर हम ऑर्गेनिक और चीज़ें स्टोर करते हैं, इतनी हाइट पर मान लीजिए है। तो सारी टाइप की फैसिलिटी सब कुछ DRDO करता है। इवन कोविड नाइन्टीन में DRDO made more than hundred products.
जैसे कि?
जैसे कि उसने एक सिस्टम बनाया था जो कि स्पीच एनालिसिस करके आपका थ्रोट इन्फेक्शन बताता है कि कहीं आपके गले में इन्फेक्शन तो डेवलप नहीं हो रहा है। नॉर्मल स्पीच है तो वो इसमें हमारी कुछ सिग्नल प्रोसेसिंग वगैरह यूज़ करके वो सब बताता है।
ओके
फिर क्राउड टेम्परेचर लेने के लिए हम लोगों ने जो थर्मल कैमराज और ये सब यूज़ करके वो बनाया था कि क्राउड का इन जनरल टेम्परेचर क्या है, कहीं कोविड स्प्रेड तो नहीं हो रहा। फिर हमने उसको जियो फेंसिंग करने के लिए, जो कोविड के मान लीजिए कोई कोविड से ग्रस्त है तो वो और लोगों में स्प्रेड ना हो, तो जियो फेंसिंग के लिए कुछ टेक्नोलॉजीज बनाई थी। तो बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजी हैं जो ये तो मैं सिंपल टेक्नोलॉजी क्योंकि मैं बता सकता हूँ, ये यूज़ किए हैं लोगों ने। फिर हमने उसमें अनमैन्ड व्हीकल पे हम लोगों ने जो स्प्रे करने के लिए जितना भी आपका ये जो था जो स्प्रे करते थे उस समय, उसको डिसइनफेक्ट करने के लिए वो वाली व्हीकल्स यूज़ की, so that areas where people can not enter, ऐसे करके। तो रोबोटिक्स ये एवरीथिंग we develop.
ओके मैंने ये जाना है कि पहले मिलिट्री के लिए टेक्नोलॉजीज डेवलप होती है, फिर वही technologies make the way to the public domain.
Yes yes, spin off है वो, those are spin off.
Hmm
आपने मिलिट्री के लिए बनाया, research करी। जैसे इंटरनेट था पहले यूनिवर्सिटीज़ में यूज़ होता था, डिफेंस में होता था, डापा वाज यूजिंग, उसके बाद ओपन हो गया पब्लिक के लिए जब बहुत कॉमन हो गया। तो ऐसे कई टेक्नोलॉजी ऐसी हैं जो ओपन हो जा रही हैं पब्लिक के लिए, people are using it commonly. Mobile में इतने अच्छा कैमराज और इतनी अच्छी चीज़ें आ गई, ये सब कहीं ना कहीं डिफेंस से ही आ रही हैं।
hmm दोस्तों TRS clips हिंदी को अगर सपोर्ट करना है तो ऐसे वीडियोस दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। TRS हिंदी बहुत जल्द लौट के आएगा।